हेलो एवरीवन, आज है 6 April और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं, यानी कि the Hindu editorial में आने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट वोकैब्स होते हैं उसे कवर कराया जाता है। तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए देखते हैं आज का वर्ड क्या रहने वाला है। तो साथ में जल्दी से पेन पेपर लेके बैठ जाइए, क्योंकि बहुत सारे ऐसी बात बताई जाती है जिसे नोट भी करना होता है। तो साथ साथ में आप वर्ड भी नोट कीजिएगा और जो चीज़ आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देंगे वो भी नोट करते रहिएगा। तो चलिए देखते हैं आज का वर्ड। फर्स्ट वर्ड है एलियंस, जो कि एक नाउन है। तो वर्ड के साथ साथ हम लोग ये भी देखेंगे कि ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, ठीक है। कि वर्ड के साथ हमें क्या देखना है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच भी देखते रहना है और नोट भी करते चलना है। इससे ये होगा कि बहुत सारे एग्जाम है, लाइक CDS हो गया, एनडीए हो गया, इन सब एग्जामों में डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच से। तो उस टाइम आपको ये काम, मतलब ये चीज़ क्या होगा, बेनिफिट हो देगा काफ़ी ज़्यादा। आप आसानी से रिकॉग्नाइज कर पाएंगे कि ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है ए यूनियन और association form for mutual benefit specially between countries और ऑर्गेनाइजेशन। यानी कि एक यूनियन, मान लीजिए कि यूनियन मतलब क्या होता है कि संघ होता है या फिर कोई एसोसिएशन का निर्माण करना, ठीक है, किसके लिए, म्यूचुअल बेनिफिट के लिए, यानी कि आपसी फायदों के लिए क्या करना, साथ में मिलके काम करना, ठीक है। यानी कि मान लीजिए कि दो कंट्री हो गया या फिर दो ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ये दोनों मिलके कोई अगर काम कर रहा है तो उसको एलियंस बोलेंगे। क्या बोलेंगे, एलियंस। जैसे मान लीजिए कि अगर नट बोल्ट हम लोग जो यूज करते हैं किसी चीज़ को कसने वगैरह के लिए, तो अगर नट और बोल्ट आपस में मिल के काम ना करे तो नट जो साइज बना रहा है बोल्ट उससे अगर अलग बना देगा तो उन दोनों का एलियंस बिगड़ जाएगा और वो मतलब मार्केट में उसका वैल्यू खत्म हो जाएगा। तो इसलिए क्या होता है कि अगर म्यूचुअल बेनिफिट चाहिए तो आपको एलियंस बना के रहना चाहिए, ठीक है, चाहे कोई कंट्री हो कोई ऑर्गेनाइजेशन हो। तो एलियंस के सिंपली अगर हिंदी मीनिंग की बात करें तो संघ हो जाता है, संधि या संघ बोल सकते हैं, ठीक है। संधि इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की हम बात कर ले तो एसोसिएशन, लीग, कॉम्पैक्ट या फिर कॉन्कॉर्डेट, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। तो वर्ड एलियंस हो गया जिसका मीनिंग एलियंस हो गया जिसका मीनिंग क्या होता है, संधि, और एसोसिएशन, लीग, कॉम्पैक्ट या फिर कॉन्कॉर्डेट, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो गए। जैसे आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं, ये दो लोग क्या कर रहे हैं, आपस में यूनाइट हो रहे हैं, हाथ मिला रहे हैं, ठीक है, यानी कि वो एलियंस कर रहे हैं, संधि कर रहे हैं। तो I hope आपको वर्ड क्लियर हो गया होगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, क्रिटिसिज्म। क्रिटिसिज्म एक नाउन है। देखिए अगर वर्ड के लास्ट में आपको I S M देखने को मिले तो वर्ड क्या हो जाता है, नाउन हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको नोट कर लेना है कि I S M क्या होता है, एक नाउन सफिक्स होता है। वैसे अगर आपको सफिक्स वाला वीडियो देखना है तो पार्टिकुलरली उसका एक सेपरेट वीडियो बना दिया है जिसमें बताया गया है कि कैसे आप नाउन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, तो आप वो वीडियो आसानी से हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे इसके मीनिंग की तरफ। इसका मीनिंग होता है, देखिए क्रिटिसिज्म मतलब होता है कि what you think is bad about something या समबडी, यानी कि किसी के बारे में बुरा सोचना, ठीक है, किसी के बारे में बुरा सोचना कि वो बेकार है, घटिया है, यानी कि क्रिटिसिज्म मतलब सिंपली होता है कि किसी का बुराई करना, ठीक है, किसी का बुराई करना, किसी का निंदा करना, उसको भला बुरा कहना, अगर इसके आलोचना करना भी इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, ठीक है। सिनोनिम्स की हम बात करें तो सेंश्योर हो जाएगा, रिप्रूवल हो जाएगा, कंडेमिनेशन हो जाएगा या फिर डिनंसिएशन। तो ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो जल्दी से ये सब वर्ड नोट करते चलिए चलिए क्योंकि ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है। कंडेमनेशन में देख रहे होंगे आई ओ एन आया है, तो जब भी वर्ड के लास्ट में आई ओ एन आए वो वर्ड नाउन हो जाएगा, ठीक है। डिनंसिएशन में भी आई ओ एन है, इसलिए दोनों वर्ड क्या हो गया, नाउन हो गया। तो साथ में जहाँ भी सफिक्स आएगा आपको जरूर से बताएंगे, और जहाँ ट्रिक बनेगा कि कैसे आप वर्ड को याद रख सकते हैं तो वो भी आपको बताते चलेंगे। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है फैक्शन, जो कि एक नाउन की तरह काम कर रहा है। तो फैक्शन में लास्ट में आई ओ एन आया और अभी आपको बताया था कि आई ओ एन क्या है, एक नाउन सफिक्स है। That's why ये क्या हो गया, एक नाउन हो गया। इसका मीनिंग होता है a small organise dissenting group within a larger one specially in politics, यानी कि कोई एक छोटा सा ऑर्गेनाइज जो ग्रुप हो, ठीक है, समूह हो किसी एक लार्ज वन में, स्पेशली किस चीज़ में, पॉलिटिक्स में, तो उसको फैक्शन बोला जाता है। क्या बोलेंगे, फैक्शन, यानी कि दल। आप सुने होंगे अलग अलग दल होता है, जनता दल, तो कौन कौन सा मतलब है, ये सब दल होते हैं। तो आई, I hope आपको ये बात समझ में आ गया होगा। तो अगर इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, दल हो जाएगा। सिनोनिम्स की हम बात करें तो क्लैन, गैंग, जनता या फिर माइनॉरिटी, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अलग अलग दल में लोग खड़े हुए हैं, यानी कि पॉलिटिक पॉलिटिकल में जब मतलब जब इलेक्शन वगैरह होता है तो जो पॉलिटिक्स पे आपको देखे देखने को मिलेगा कि जो जिसको सपोर्ट करता है वो उसके पीछे रहता है, ठीक है, वो उसके साथ रहता है। तो सब लोग अलग अलग दल में विभाजित हो जाते हैं। मान लीजिए कि दस कैंडिडेट है तो दस कैंडिडेट के अलग अलग फॉलोअर्स होंगे, ठीक है, और अलग अलग लोग उसके ग्रुप में होंगे, तो वो क्या हो गया, एक तरह का फैक्शन हो गया, यानी कि दल हो गया। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेशन की बात करें तो ये एक नाउन है। ये क्या है, एक नाउन है, क्योंकि लास्ट में आई ओ एन आया है। डिस्क्रिमिनेशन मतलब होता है भेदभाव। क्या होता है, भेदभाव। और उसका अलग अलग पर्पज हो सकते हैं, कास्ट को लेके, जाति को लेके, कलर को लेके। तो डिस्क्रिमिनेशन आपको पता है कि अगर आपको इसको याद रखना होगा तो नेशन से रिलेट कर सकते हैं। किस चीज़ से, नेशन, यानी कि अपने नेशन में, यानी कि राष्ट्र क्या होता है, नेशन मतलब क्या होता है, राष्ट्र होता है। तो इसे आप रिलेट करेंगे तो इसे याद रख सकते हैं कि नेशन में डिस्क्रिमिनेशन अलाउ नहीं है, यानी कि हमारे देश में डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते आप, ठीक है। अगर आप डिस्क्रिमिनेशन करेंगे तो आपके अगेंस्ट, आपके अगेंस्ट क्या किया जाएगा, एक्शन लिया जाएगा, ठीक है। पुलिस द्वारा आपके अगेंस्ट एक्शन लिया जा सकता है। तो डिस्क्रिमिनेशन क्या हो गया, एक नाउन हो गया जिसको हम लोग नेशन से रिलेट करके याद रख सकते हैं। अब देखते हैं इसका मीनिंग कि यहाँ पे क्या दिया हुआ है। तो इसका मीनिंग होता है मेक एन अनजस्ट और अनजस्ट और prejudicial distinction in the treatment of different category of people, specially on the ground of ethnicity, sex, age और डिसेबिलिटी। यानी कि देखिए जाति के आधार पे, लिंग के आधार पे, उम्र के आधार पे, या फिर डिसेबिलिटी यानी कि जो होता है जिन जो फिजिकली डिसेबल हो, तो उन सब के आधार पे अब मतलब जो किसी के साथ भेदभाव करना उसको ही डिस्क्रिमिनेशन बोला जाता है। तो ये चीज़ हमारे यहाँ अलाउ नहीं है, ठीक है।
अगर आप आर्टिकल 15 की बात करें जो हमारा मतलब संविधान में है आर्टिकल 15, तो उसमें डिस्क्रिमिनेशन के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो चलिए इसका हिंदी मीनिंग देख लेते हैं। तो यहाँ पे भेदभाव दिया गया है जो स्टार्टिंग में आपको बताया था। सिनोनिम्स की अगर बात करें तो बाइगोट्री, फेवरेटिज्म, हेटर्ड, इनिक्विटी, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। बाइगोट्री हो गया, फेवरेटिज्म हो जाएगा, हेटर्ड हो जाएगा या फिर इनिक्विटी, ये सब क्या हो जाएंगे, इस वर्ड के सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मान लीजिए भेदभाव का पिक्चर दिखाया गया है, डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है एलाइज, जो कि एक नाउन है। एलाइज क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a state of formally cooperating with another for a military और अदर पर्पस, यानी कि कोऑपरेट करना किसी दूसरे के साथ उसको एलाइज बोलते हैं, चाहे वो मिलिट्री के लिए किया या फिर किसी और पर्पस, किसी और उद्देश्य के लिए किया जा रहा हो, ठीक है। कोऑपरेशन मतलब क्या होता है कि साथ मिलकर कुछ करना, तो उसको एलाइज यानी कि मित्र राष्ट्र। जैसे मान लीजिए कि इंडिया का मित्र राष्ट्र जो भी है, मान लीजिए कि इंडिया किसको सहायता ज़्यादा करता है, श्रीलंका, तो इंडिया श्रीलंका क्या हो गया, वो एक एलाइज हो गया। इस तरह बहुत सारे देश है जो मतलब इंडिया तो मोस्टली कंट्री के साथ क्या है, एलाइज है, यानी कि सब उसके मित्र जैसा ही है। बस थोड़ा बहुत यही पाकिस्तान और चाइना है जो इनके अगेंस्ट रहते हैं, लेकिन वक्त आने पे ये लोग भी उनको दिखाई देते हैं कि हम लोग क्या हैं। I hope आपको एलाइज मतलब समझ में आ गया कि यानी कि जो मित्र राष्ट्र हो, जो आप उसे बोलेंगे एलाइज। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो एसोसिएट, कलीग, फ्रेंड या फिर पार्टनर हो जाएगा, ठीक है। फ्रेंड मतलब तो जानते ही हैं कि ये कॉमन वर्ड है, पार्टनर भी सुने ही होंगे, हेलो पार्टनर किधर जा रहे हो, ठीक है। तो पार्टनर मतलब क्या हो गया कि जो आपका मित्र है, कलीग मतलब जिसके साथ आप मिल के काम कर रहे हैं, एसोसिएट मतलब भी वही होता है। तो I hope आपको सारे वर्ड समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे पिक्चर में भी देख सकते हैं कि अलग अलग यहाँ पे कंट्री साथ में मिल के काम कर रहा है, ठीक है। यानी कि एलाइज मतलब मान लीजिए कि जब वर्ल्ड वार वगैरह हो रहा था तो वर्ल्ड वार में ये चीज़ आपको बहुत बार मतलब ये चीज़ देखने को मिला था कि अलग-अलग देश साथ में मिलकर लड़ रहे थे दूसरे दूसरे देश से, यानी कि वो एलाइज कर रहे थे अपना मिलिट्री उसको भेज के मतलब वहाँ लड़ाई कर रहे थे, ठीक है। तो एलाइज मतलब क्या हो गया, मित्र राष्ट्र हो गया। अब चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे क्या करना है आपको, होमवर्क का हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि होमवर्क में आपको क्या करना है कि जो भी वर्ड यहाँ पे आप सीख रहे हैं, ठीक है, उस वर्ड से कोशिश कीजिए सेंटेंस बनाने का। क्या करने का, सेंटेंस बनाने का, क्योंकि वर्ड से जब आप सेंटेंस बनाना सीख जाएंगे ना तो वर्ड जो, जो वोकैब्स का फोबिया है आपके अंदर वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि वर्ड देखिए, जब आप वर्ड से सेंटेंस बना रहे हैं उस दौरान आपको वर्ड बहुत बार सोचना पड़ेगा, इमेजिन करना पड़ेगा किस टाइप का हम सेंटेंस बनाएं। तो बेसिकली उस तरह वहाँ पे आप वो वर्ड को याद कर रहे हैं, ठीक है, आप बार बार रिपीट कर अपने माइंड में तो ऑटोमेटिक आपके माइंड में बैठ जाएगा। तो कोशिश कीजिए जितना आपसे बन पाए सेंटेंस बनाइए, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, धीरे धीरे आप इंक्रीज करते जाइएगा, ठीक है।
तो कैसा लगा ये, मतलब कि मेरा ये सोच कि आप ऐसे होमवर्क बनाते हैं तो आपको का जो अंदर का जो फोबिया है वो ख़त्म हो जाएगा। अगर ठीक लगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और अगर आप सिंसियर हैं अपने लाइफ में गोल को लेके तो ज़रूर से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा अपना सेंटेंस। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है प्रिजर्व, जो कि एक वर्ब है। प्रिजर्व एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है maintain something in its original और एग्जिस्टिंग स्टेट, यानी किसी चीज़ को मेंटेन रखना, कायम रखना उसके उसके असली जो असली अवस्था है। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारा चीज़ है जिसे हम लोग रख देते हैं, काफ़ी टाइम बाद यूज करते हैं। जैसे खाने वाले में ही बहुत सारा सामान हो गया, जैसे पिकल वगैरह होता है, अचार जो होता है, ठीक है, वो सब हम लोग क्या करते हैं कि उसको रख देते हैं और बहुत दिन तक वो जल्दी ख़राब नहीं होता है। तो प्रिजर्व मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को बचा के रखना, ठीक है, संरक्षित करके रखना। सिनोनिम्स की बात करें तो अनटच्ड, अनकंटामिनेटेड, अनस्पॉइल या फिर प्रिस्टाइन, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। क्या क्या हो गया, तो अनटच्ड हो गया, अनकंटामिनेटेड, अनस्पॉइल या फिर प्रिस्टाइन। जैसे आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं कि किसी ये आम जैसा दिख रहा है, ठीक है, तो इसको प्रिजर्व करके रखा गया, यानी कि संरक्षित करके रखा गया इसके असली अवस्था में। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारा चीज़ें जिसे हम लोग खोल खुला छोड़ दिए तो तुरंत ख़राब हो जाता है, तो उसको प्रिजर्व करने के लिए बहुत सारे केमिकल सब्सटेंसेस, केमिकल आता है जिसका यूज करके हम लोग उसको प्रिजर्व कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए खाना वगैरह प्रिजर्व करना होता है तो हम लोग फ्रिज में रख देते हैं, काफ़ी टाइम तक वो प्रिजर्व रहता है। तो इसी तरह किसी भी चीज़ को प्रिजर्व करके रखना, संरक्षित करके रखना। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है डाइवर्ट। आप अपने फ़ोन में कॉल डाइवर्ट सुने होंगे कि कॉल डाइवर्ट हो गया है, यानी कि डाइवर्ट मतलब होता है किसी चीज़ को मोड़ देना, ठीक है। तो डाइवर्ट की बात करें तो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है कॉज समवन और something to change course और turn off from direction from one direction to another, यानी किसी चीज़ को डाइवर्ट कर देना, एक दिशा से दूसरे दिशा में भेज देना। जैसे हम लोग क्रिकेट खेलते हैं तो मान लीजिए कि ये पिच हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, पिच हो गया। यहाँ पे क्या है, बॉलर है, यहाँ पे बैटर, ठीक है। बैटर हम इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि अब बैटर ही यूज हो रहा है, क्योंकि बैट्समैन से थोड़ा सा डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था लड़कियों का, ठीक है, क्योंकि बैट्स वुमेन क्यों नहीं बोला जा रहा था, तो इसलिए बोर्ड ने डिसाइड किया कि अब सबको बैटर बोला जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा क्योंकि पीछे ही हम लोग डिस्क्रिमिनेशन का बात किए थे, तो यहाँ पे भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। तो यहाँ से मान लीजिए कि जो बॉलर है वो बॉल फेंका, तो उस बॉल का डायरेक्शन किधर था, इस डायरेक्शन में था, ठीक है, इस डायरेक्शन में। और जो यहाँ पे बैट्स बैटर था, कौन था, बैटर, उसने क्या किया, इसको डाइवर्ट कर दिया इधर बाउंड्री के बाहर, तो क्या हो गया, डाइवर्ट कर दिया, यानी कि उसका जो डायरेक्शन था उसको क्या कर दिया, चेंज कर दिया। तो डाइवर्ट मतलब क्या हो गया कि ध्यान हटाना, ठीक है, ध्यान हटाना या फिर मोड़ देना, बदल देना, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। अल्टर, डिफ्लेक्ट, रीड डायरेक्ट या फिर स्विच, ये सारे क्या हो जाएंगे, तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। जब आपके फ़ोन में कॉल डाइवर्ट वगैरह अगर ऑप्शन हो जब हो जाता है तो कुछ इस तरह का ही सिंबल आपको देखने को मिलता है। तो कॉल डाइवर्ट अगर आप अपने फ़ोन में चेक कर सकते हैं, दिया होता है एक कॉल डाइवर्ट, ठीक है।
तो डाइवर्ट मतलब वही होता है कि कॉल को अपने मतलब अपने फ़ोन से दूसरे पे मंगवा देना। जैसे मान लीजिए कि आपका फ़ोन में प्रॉब्लम है, स्पीकर ख़राब हो गया या फिर माइक ख़राब हो गया, अगर आप चाहते हैं कि आपका कॉल जिससे मत जो जो आ रहा है वो नहीं रुके, तो आप किसी अपने दोस्त के, अपने भाई के नंबर पे कॉल अपना डाइवर्ट कर सकते हैं, आपका फ़ोन उस पर आएगा, ठीक है। तो वही डाइवर्ट का मतलब होता है कि किसी चीज़ को टर्न कर देना from one direction to another. Next word की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है प्रीस्क्यूटिंग। क्या है? परसेक्यूटिंग। परसेक्यूटिंग की बात करें तो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है subject someone to hostility and ill treatment specially because of their ethnicity, religion और sexual orientation of their political belief. यानी कि परसिक्यूटिंग मतलब ही वही होता है क्या, तो अभी जो हम लोग बात किए भेदभाव का, यानी कि किसी को सताना, किसी के साथ भेदभाव करना on the behalf of ethnicity, religion, sexual orientation, जैसे होता है। मतलब देखिए ऐसे अपने देश में तो ये बैन है, मतलब अलाउ नहीं है कि आप किसी के साथ डिस्क्रिमिनेट कर दें, लेकिन अगर देखें तो एक तरह से होता भी है। अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको रिलीजन के बेस पे, सेक्स के बेस पे, एथनिसिटी के बेस पे सताया जा रहा है, ठीक है। उनको मान लीजिए कि लड़कियां हैं तो उनको जल्दी घर से नहीं निकलने दिया जाता है, जो माइनॉरिटीज़ हैं कहीं किसी एरिया में वहाँ पे उनको दबा के रखा जा रहा है, जो छोटे कास्ट के लोग हैं उनके साथ सत, उनको सताया जा रहा है, ठीक है, उनको मतलब छुआछूत वगैरह वो सब चीज़ अभी भी चल रहा है, थोड़ा बहुत है क्योंकि हमारे पूर्वज का दिया हुआ है तो वो तो थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं दिख ही जाता है। तो परसिक्यूटिंग मतलब क्या हो गया, एक वर्ब हो गया जिसका मीनिंग होता है सताना। अगर इस इसका सिनोनिम्स की बात करें तो एक्सपेल हो जाएगा, हैरेस हो जाएगा, हाउंड हो जाएगा या फिर इंज्योर, ये सारे क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। एक्सपेल, हैरेस, हाउंड या फिर इंज्योर क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो आई होप आपको वर्ड समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है अनाउंस्ड, जो कि एक वर्ब है। अनाउंस की बात करें तो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है make a formal public statement about a fact, occurrence और इंटेंशन। यानी कि अगर आपका कोई इरादा है किसी चीज़ को लेके, आप कुछ सोच रहे हैं तो उसको क्या कर देना, पब्लिकली लोगों तक अपना स्टेटमेंट बताना, यानी कि फॉर्मली किसी चीज़ को बता देना लोगों में, उसको अनाउंस बोलते हैं। यानी कि अनाउंस मतलब क्या हो गया, घोषणा करना। क्या करना, घोषणा करना। अगर इसके सिनोनिम्स की हम बात करें तो कॉल हो जाएगा, डिक्लेयर, डिस्क्लोज या फिर इशू, ये सारे क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। कॉल हो गया, डिक्लेयर हो गया, डिस्क्लोज हो गया या फिर इशू हो गया। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं भाई साहब क्या कर रहे हैं, अनाउंसमेंट कर रहे हैं स्पीकर में। तो आई होप आपको अनाउंस मतलब समझ में आ गया, यानी कि घोषणा करना, किसी चीज़ को बताना, अपने स्टेटमेंट को, फैक्ट, ऑकरेंस कुछ भी है जो मतलब आप लोगों को बचाना चाहते हैं। तो आई होप आपको वर्ड समझ में आ गया होगा। अगला वर्ड है एलेज्ड, जो काफ़ी टाइम से रिपीट होते आ रहा है, जो कि एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है said without proof to have taken place और to have specified illegal और अनडिजायरेबल क्वालिटी। यानी कि किसी को बिना प्रूफ के बोल देना कि उसने कुछ इलीगल काम किया है और अनडिजायरेबल यानी कि जो अनैच्छिक क्वालिटी है उसके अंदर, उसको एलेज बोलते हैं, यानी कि कथित, यानी कि किसी के कहने के आधार पे। मान लीजिए कि आप किसी को देखे तक नहीं है, ठीक है, मान लीजिए आप जिसको देखे तक नहीं है और कोई दूसरा बंदा बोल रहा है कि वो सामने वाला ख़राब है, तो आप उसके कहने पे आप उसको मान लीजिए कि हाँ वो बुरा हो सकता है क्योंकि ये बोल रहा है। जैसे मान लीजिए कि आप आप हो गए, ठीक है, ये आप हो गए, ये आप हो गए, ठीक है, क्या ये आप हो गए, यहाँ पे आपको दिखाते हैं बना के।
ये आप हो गया, ठीक है, बी आपका दोस्त हो गया, ठीक है, ये आपका दोस्त हो गया। कोई सी पर्सन यहाँ पे है जिसका बी से कोई पर्सनल दुश्मनी है, तो बी आपको बता रहा है कि जो सी है ना वो अच्छा आदमी नहीं है, तुम उससे थोड़ा सा दूर ही रहना, इससे दूर रहना। तो आप क्या कर रहे हैं, इसके कहने के आधार पे आप इसको भी क्या कर रहे हैं, नफरत के नज़र से देखना शुरू कर दिए, तो उसको एलेज्ड बोला जाता है। यानी कि आपके पास कोई प्रूफ नहीं है, आपको बी बोल दिया, बस बी आपका दोस्त है, आप उसका बात मान गए। तो यही चीज़ होता है कि यानी कि एलेज्ड मतलब क्या होता है कि किसी का बिना प्रूफ के बोल देना कि ये बेकार आदमी है, घटिया इंसान है, तो उसको एलेज्ड बोलते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो सपोज्ड, प्रोफेस्ड, परपोर्टेड, एपारेंट, ये सारे क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। सपोज्ड, प्रोफेस्ड, परपोर्टेड या फिर एपारेंट क्या हो जाएंगे, तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। किसके, तो एलेज्ड के। तो I hope आपको वर्ड क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। Thanks for watching, जय हिंद।